दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करते हैं हम आपका हमारे इस YouTube चैनल पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Irani Cup या यूं कहे तो Irani Trophy मैच के बारे में। आखिर क्या है, इसकी शुरुआत कैसी हुई और ये नाम किसके नाम के ऊपर पड़ा, बताएंगे आज की इस वीडियो में हम आपको सारी बातें। खैर, सबसे पहले बता दें कि इस साल Irani Cup का आयोजन मुंबई को करना था, जो कि 1 से 5 अक्टूबर तक करना था, लेकिन चूंकि मुंबई में मानसून के कारण मौसम खराब होने के कारण अब इस मुकाबले को लखनऊ शिफ्ट करना पड़ा। खैर, आपको बता दें कि Irani Trophy में महज एक ही मुकाबले खेले जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, इस TOURNAMENT में महज एक ही मैच खेला जाता है और यह मैच किसके बीच होता है, अगर इसके बारे में बात कर ली जाए तो आपको बता दें कि गत चैंपियन यानी कि गत Ranji Trophy विजेता और Rest of India के बीच यह मुकाबला खेला जाता है। तो चलिए जानते हैं बाकी इस ट्रॉफी से जुड़ी कहानी और इसकी शुरुआत कब हुई। दरअसल Irani Cup भारत का एक घरेलू TOURNAMENT है, जो कि आपको पता है, जो फर्स्ट क्लास फॉर्मेट के तहत खेला जाता है। यह Cricket Tournament हर साल वर्तमान Ranji Trophy विजेता टीम और Rest of India team, जो कि Ranji Trophy में अन्य टीमों के दमदार प्रदर्शन करने वाले खिलाड़ियों के बीच खेला जाता है। Rest of India ने इसे 30 बार जीता है, जबकि मुंबई ने इसे 14 बार जीता है। खैर, इसकी शुरुआत वर्ष उन्नीस सौ उनसठ से 1960 में हुई थी। उस समय Ranji Trophy चैंपियनशिप के 25 वर्ष पूरे होने पर इस TOURNAMENT की नींव रखी गई थी और इसका उद्देश्य घरेलू क्रिकेट को और अधिक रोचक और रोमांचक बनाना था। अगर इस TOURNAMENT का नाम किसके ऊपर रखा गया, अगर यह जानना चाहते हैं तो आपको बता दें कि इस TOURNAMENT का नाम BCCI के पूर्व प्रशासक ZP Irani के नाम पर रखा गया था, जो कि BCCI में लंबे समय तक अध्यक्ष और कोषाध्यक्ष समेत कई अहम पदों पर रहे थे। खैर, उन्नीस सौ बासठ से लगातार आयोजित हो रही इस प्रतियोगिता को शेष भारत ने 30 बार जीता है, जबकि मुंबई ने 14 बार जीता है। अगर अन्य राज्यों के बारे में बात कर ली जाए तो कर्नाटका ने 6 बार, जबकि दिल्ली, रेलवे और विदर्भ ने दो-दो बार यह मैच जीता है। अगर पिछले मुकाबले के बारे में बात कर ली जाए तो बता दें कि पिछले सीजन इस प्रतियोगिता को शेष भारत ने सौराष्ट्र को हराते हुए 175 रनों से जीत दर्ज की थी। खैर, जैसा कि हमने आपको पहले बताया कि Irani Cup 2024-25 का आयोजन अब मुंबई के बजाय लखनऊ में होगा। 1 अक्टूबर से 5 अक्टूबर के बीच शेष भारत और गत Ranji Trophy विजेता मुंबई के बीच खेले जाने वाले यह मैच लखनऊ के अटल बिहारी वाजपेयी एकाना स्टेडियम में खेला जाएगा। तो दोस्तों, यही थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। मिलते हैं फिर एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए आपसे लेते हैं विदा। धन्यवाद।